नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का टारगेट Study IQ पर। दोस्तों, ये बात सबके मन में आ रही है कि यूपी Constable भर्ती 2017 में Negative Marking होगी या नहीं होगी, क्योंकि ज्यादातर लोग ये अनुमान लगा रहे हैं कि यूपी के 80% एग्जाम में Negative Marking नहीं होती है। तो आप ये मत सोच, ये मैं बात आपको बता दूं कि आप ये सोच के मत बैठना कि यूपी के 80% एग्जाम में Negative Marking नहीं होती है तो यूपी Constable में भी नहीं होगी। मैं आपको बिल्कुल क्लियर कर दूं कि यूपी Constable भर्ती 2017 में Negative Marking होगी और ये बात अब आपको किसी अलग सोर्स से पता करने की जरूरत नहीं है, क्योंकि बिल्कुल ऑथेंटिक न्यूज है। 8 अगस्त 2017 को यूपी कैबिनेट की जो मीटिंग हुई थी, जिसमें यह डिसाइड किया गया था कि अब इस बार रिटन एग्जाम के बेसिस पर सिलेक्शन होगा, उसी में यह डिसाइड किया गया है कि जो 300 नंबर का रिटन एग्जाम होगा उसमें Negative Marking भी रखी जाएगी। और इस चीज को यूपी बीजेपी के प्रवक्ता श्रीकांत शर्मा जी ने स्पष्ट बिल्कुल कहा है और सारे न्यूज चैनल पे भी ये चीज आ चुकी है और सारे न्यूज़पेपर में भी 10 तारीख में इस चीज को दिखाया गया है कि 300 नंबर के पेपर में Negative Marking होगी। तो अब आप अपने रिटर्न की तैयारी इस हिसाब से करें कि आपको Negative Marking से बच के क्वेश्चन सॉल्व करने हैं और बिल्कुल ऐसा मत करिएगा कि एग्जाम खत्म होने वाला हो तो 5 मिनट पहले आप पूरे सारे 300 क्वेश्चन में बचे हुए क्वेश्चन को टिक करके चले आए, क्योंकि वो सारे मार्क्स आपके नेगेटिव हो जाएंगे। तो केवल उतने ही क्वेश्चन हमें अटेम्प्ट करने हैं जितने क्वेश्चन हम लोग सच में सॉल्व कर पा रहे हैं। एक भी तुक्का मारने की जरूरत नहीं, क्योंकि 90% लोग इसी वजह से क्वालिफाई नहीं कर पाते हैं क्योंकि वो Negative Marking करके आ जाते हैं, नेगेटिव क्वेश्चन अटेम्प्ट करके आ जाते हैं। और दोस्तों, इस तरीके की सारी जानकारी के लिए हमारे चैनल से जुड़े रहिए। हम लोग बैच बनाएंगे व्हाट्सएप पर और तैयारी करेंगे। वो व्हाट्सएप वाला ग्रुप पेड होगा और उस पेड ग्रुप में आप लोग जुड़ सकते हैं। रेगुलर उसमें नोट्स अपडेट किए जाएंगे, आपको हर तरीके की जानकारी प्रोवाइड कराई जाएगी। तो अगर आप पहली बार इस ग्रुप को देख रहे हैं तो प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, लाइक करिएगा और कमेंट करके जरूर बताइएगा कि आपको मेरा ये वीडियो कैसा लगा।